कल रात राजस्थान के मुख्यमंत्री के साथ एक भयंकर हादसा हो गया, जो भुलाना चाहेंगे लेकिन भूला नहीं पाएँगे। उन्होंने कल रात को 10 बजे आकर कहा कि मैं घोषणा करूँगा। उनकी पीआर एजेंसी डिजाइन बॉक्स जो उनसे करोड़ों रुपए लेती है, उनकी राय पर उन्होंने यह सारा प्रोपेगेंडा किया। 10 बजे उन्होंने अखबारों के कॉलम खाली छुड़वा दिए, टीवी चैनलों की खबरें रुकवा दी और कहा कि दस बजकर पैंतालीस मिनट पर घोषणा होने वाली है कोई बड़ी राहत की। पत्रकारों को कहा गया, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को कहा गया, सरकारी कर्मचारी जो उनसे जुड़े हुए थे उनको कहा गया कि इसको व्हाट्सएप ग्रुप, ग्रुपों पर फैलाइए। लेकिन हुआ क्या? समस्या की बात क्या है? समस्या की बात यह है कि जो पीआर एजेंसी इनके हिसाब से एक करोड़ लोगों तक बात पहुंचाना चाहती थी, वह दो लाख लोगों तक भी बात नहीं पहुँचा पाई, वो भी देश भर के दो लाख। इन दो लाख से तो सरदारपुरा के चुनाव भी नहीं जीते जा सकते। असली बात यह है कि Sachin pilot से ज्यादा पॉपुलर दिखने के लिए और आला कमान को खुश करने के लिए जो घोषणा की गई, उस घोषणा की हवा निकल गई। जनता ने तो उस घोषणा को सुनना ही ठीक नहीं समझा, क्योंकि जनता ये जानती है कि हमारा मुख्यमंत्री झूठा है। और जो घोषणा की गई कि हम महँगाई को कम करने वाले हैं, फ्यूल चार्ज को हटाने वाले हैं, जनता ये जानती है कि पचास रुपए छीन कर दो रुपए वापस देने की जो घोषणा है ये बकवास है। इसलिए जनता ने देखा ही नहीं। अगर इनको महँगाई ही कम करनी थी तो दिल्ली और हरियाणा से सोलह रुपए ज्यादा यहां पेट्रोल मिल रहा है, उसमें कमी करते, एक सामान्य आदमी को राहत मिलती उससे, और डीजल में कमी करते तो महँगाई में कमी होती। वह नहीं किया गया। यह एक नाटक करना था जनता को बरगलाने का। जनता अब इनके बरगलाने में नहीं आती है और जनता ये जान चुकी है कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अपना प्रोपेगेंडा करते हैं और इस प्रोपेगेंडा के चक्कर में जनता आती नहीं है। अगर आती जनता तो क्या पूरी दुनिया में इनकी घोषणा को देखने वाले लोग दो लाख भी नहीं होते क्या? और ये जो दो लाख देखने वाले लोग थे, इनमें भी ज्यादातर लोग तो विपक्ष के लोग थे, पत्रकार थे और इन्हीं के कांग्रेस के कार्यकर्ता थे। जनता ने तो इनको नकार दिया, इसलिए जनता ने देखा ही नहीं इनका वीडियो। पीआर एजेंसी को करोड़ों रुपए देकर महँगाई कम करने की बात करते हैं और महँगाई कम करने के लिए गर्मी में 50 डिग्री टेम्परेचर में टेंट लगाते हैं। क्या जनता को यह समझ में नहीं आता कि गांवों में, शहरों में, कस्बों में भवन बने हुए हैं, उन भवनों में क्यों नहीं किया जाता? वो टेंट का पैसा कौन देगा? कहां से पैसा आएगा? वो चुनाव से कुछ महीने पहले जो स्वांग रचा गया है वह जनता भली भांति जान चुकी है और चुनाव से पहले घोषणा को जनता रद्दी की टोकरी में डाल देती है। जनता जानती है अगर ये सच में कुछ करना चाहते तो पहले साल से करते। साढ़े चार साल की आफत देने के बाद अंतिम छह महीने में राहत देने का जो नाटक किया गया है, जनता इसको अच्छी तरह जान चुकी है और जनता इनको बताएगी चुनाव आने पर कि वास्तविकता क्या है और जनता इनको क्या समझती है। पिछली बार भी इन्होंने ये नाटक किए थे, लेकिन जनता ने इनको 21 सीटों पर लाकर समेट दिया था। चुनाव से कुछ समय पहले जो ये नाटक कर रहे हैं और इन टीवी चैनलों के दम पर और विज्ञापन देकर इन अखबारों के दम पर जो नाटक कर रहे हैं, इस नाटक को जनता समझ चुकी है, नकार चुकी है। फ्यूल चार्ज के नाम पर जो पैसा लूटा गया जनता से, अब वो फ्यूल चार्ज हटा रहे हैं। अच्छा तो यही होगा कि मुख्यमंत्री तुरंत कल की घटना के बाद इस्तीफा दे दें और किसी योग्य व्यक्ति को इस पद पर बैठाएं। Sachin Pilot को बार बार नाकारा और निकम्मा कहने वाले मुख्यमंत्री को जनता ने नकार दिया है। करोड़ों रुपए के विज्ञापन बांटकर जनता को मूर्ख समझकर जो महंगाई कम करने की बातें की जा रही है, क्या कोई समझता नहीं है? मुझे लगता है राजस्थान में छह करोड़ अड़सठ लाख लोग हैं और मुख्यमंत्री कह रहे हैं एक करोड़ परिवारों को लाभ पहुंचा दिया। अगर मान लीजिए एक परिवार में पांच छह सदस्य भी हों तो क्या छह करोड़ लोगों तक लाभ पहुंचा दिया गया है? मुझे देखने वाले सब लोगों तक क्या लाभ पहुंच गया है? क्या आप सब लोग महंगाई से मुक्त हो चुके हैं? अगर नहीं हो चुके हैं तो जवाब दीजिएगा समय आने पर। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।